नमस्कार, गुड मॉर्निंग, सुप्रभातम। आज की इस वीडियो में auli और josimath की पूरी जानकारी मैं आप लोगों को इस वीडियो में दूंगा कि कैसे यहाँ तक आप पहुँचे और यहाँ से कहाँ कहाँ आप घूमने जा सकते हैं। अभी हम लोग हैं स्की रिजॉर्ट auli में, जो कि उत्तराखंड टूरिज्म डिपार्टमेंट का है। और हमारे होटल से जो व्यू है वो देखिए आप, कितना प्यारा व्यू है। और auli का मैं संक्षिप्त परिचय आप लोगों को दे दूं। auli उत्तराखंड के सुदूर पर्वतों के बीच बस एक छोटे से पर्यटक स्थल का नाम है, जो कि विंटर्स गेम के लिए भी प्रसिद्ध है। auli में संपूर्ण भारतवर्ष से लोग स्कीइंग करने आते हैं और यहाँ पे स्कीइंग सिखाई भी जाती है, जिसके सर्टिफिकेट और नॉन सर्टिफिकेट कोर्सेज होते हैं। सुबह के आठ बज चुके हैं और हम लोग जल्दी से ब्रेकफास्ट करके निकलेंगे घूमने को। और यहीं होटल के अंदर से चेयर लिफ्ट स्टार्ट होती है, तो दो किलोमीटर की राइड लेंगे हम और दो किलोमीटर की चढ़ाई भी हमें नहीं चढ़नी पड़ेगी। ये आज के साथी हैं आशीष जी, गौरव, नागेंद्र और मैं, हम चार लोग हैं। आज के ब्रेकफास्ट में पूड़ी खा रहे हैं हम लोग और फटाफट ब्रेकफास्ट को ख़त्म करते हैं और चेयर लिफ्ट की राइड लेते हैं। मेरा फर्स्ट टाइम राइड है, इससे पहले मैं कभी भी नहीं बैठा और एकदम मज़ा आ रहा है। ठंडी ठंडी हवा कानों पे लग रही है और नीचे बिल्कुल भी सूखा है, कोई यहाँ बर्फ़ नहीं देखने को मिली हमें। लेकिन ठीक एक किलोमीटर की राइड कंप्लीट करने के बाद हमें हल्की हल्की बर्फ़ देखने को मिली। और चेयर लिफ्ट की जो राइड है इसको एंजॉय करने के लिए आपको सिर्फ पाँच सौ रुपये खर्च करने पड़ेंगे और सिर्फ पाँच मिनट में ये अपने दूसरे छोर तक पहुंचा देगी और पहुंचते ही आपको दर्शन होंगे एक बहुत ही सुंदर कृत्रिम झील के, जो कि auli की सुंदरता को चार चांद लगा देती है। कैसे आप यहाँ तक पहुँच सकते हैं और अगर आप ट्रेन से आना चाह रहे हैं तो सबसे नज़दीकी रेलवे स्टेशन पड़ेगा ऋषिकेश, हरिद्वार और देहरादून। तीन रेलवे स्टेशन पड़ेंगे, ऋषिकेश दो सौ सत्तर और देहरादून और हरिद्वार पड़ेंगे तीन सौ तीन सौ किलोमीटर। और जो नज़दीक एयरपोर्ट है वो भी देहरादून में स्थित है।
और अब हमारे पास आखिरी जो विकल्प बचता है वो बाई रोड का बचता है।
उत्तराखंड परिवहन निगम की जो बसें हैं वो आपको हरिद्वार, ऋषिकेश और देहरादून से आसानी से मिल जाएंगी, या आप कैब बुक करवा के या निजी वाहन से josimath तक पहुंच सकते हैं। इसके बाद आपको दो ऑप्शन मिलेंगे। यहाँ से पंद्रह किलोमीटर दूर है auli, आप गाड़ी से भी जा सकते हैं और रोपवे के थ्रू भी जा सकते हैं। अगर आपके पास पर्याप्त समय है तो बाई रोड आप auli जा सकते हैं, अदरवाइज़ लंबे लंबे जाम से बचने के लिए आप रोपवे ले सकते हैं, जो कि सिर्फ आपको बीस मिनट में पहुंचा देगा auli, जिसके लिए आपको खर्च करने होंगे सिर्फ हज़ार रुपये। और ये टिकट सिर्फ तीन दिन के लिए वैलिड होता है, यानी कि आप एक दिन अगर स्टे करना चाहें auli में तो आप एक दिन रुक के दूसरे दिन फिर वापस आ सकते हैं। josimath से auli तक का जो ये रोपवे है इसकी जो लंबाई है वो चार किलोमीटर है और इसमें दस टावर लगे हुए हैं, तो जो आखिरी स्टेशन है उसको दस नंबर कहते हैं, जो कि हमारे ठीक सामने है। और साथ में एक चीज़ और मैं आपको बताता चलूँ, रोपवे की एक दिन में सिर्फ पाँच सौ टिकटें इशू होती हैं। मेक श्योर कि आपका नंबर भी उन पाँच सौ में आ जाए, क्योंकि सीज़न के टाइम पे यहाँ पे टिकटें ख़त्म हो जाती हैं और लोग खड़े रहते हैं लंबी लंबी कतारों में टिकट के लिए। और साथ में टाइमिंग वीडियो रोक के पढ़ लेना, अगर आप टाइमिंग मिस कर जाओगे तो टिकट भी मिस हो जाएगी, तो टाइम पे पहुंच जाना, टिकट भी मिल जाएगी। और यहाँ पे मिलेगा एक मानचित्र जिसमें लिखा होगा हम कहाँ कहाँ घूमने जा सकते हैं। छतराकुंड है, पडियार मंदिर है, गोरसों, ताली, बाड़कुंड, चित्रकंठा एवं कंवारी पास। और यहाँ से दो किलोमीटर चढ़ने के बाद हम पहुँच चुके हैं पडियार देवता के मंदिर। और यहाँ से दो किलोमीटर और ऊपर है गोरसों bugyal, और चलते हैं हम भी स्पीड में गोरसों bugyal. और दोस्तों चार किलोमीटर की दूरी तय करके हम लोग पहुंच चुके हैं गोरसों bugyal. और कई लोग यहाँ पे घोड़े या खच्चरों से भी आ रहे हैं। अगर आप लोग चल पाते हैं तो आप पैदल आइए, अगर नहीं चल पाते तो आप घोड़े में बैठ के भी यहाँ तक पहुँच सकते हैं, जिसके लिए आपको पे करना होगा मात्र पाँच सौ रुपये पर पर्सन। और ये देखिए पैनोरामिक व्यू, एकदम थ्री सिक्सटी मैं आपको दिखा रहा हूँ। चारों तरफ बर्फ़ ही बर्फ़ है, पहाड़ों की चोटियाँ हैं और बहुत ही अल्टीमेट व्यू है। और हमारे दो साथी जो है पीछे छूट गए और मैं और नागेंद्र हालांकि पहुंच चुके हैं यहाँ पे। हमारे पास गर्म पानी और कॉफ़ी के कुछ पाउच हैं, तो हम यहाँ पे लेंगे कॉफ़ी का आनंद और आप लीजिए व्यू का आनंद। मिलते हैं जल्द आगे वीडियो में।
ठंडो रे ठंडो मेरा पाड़े की हवा ठंडी पानी ठंडो।
ठंडो रे ठंडो मेरा पाड़े की हवा ठंडी पानी ठंडो।
तो भाई लोगों हमारी कॉफ़ी हो चुकी है ख़त्म। अब नागेंद्र भाई इन पर्वत श्रेणियों के बारे में बताएंगे ये कौन कौन सी पर्वत श्रेणियाँ हैं।
जो अभी हमें ये शिवालिक श्रेणी की निम्न श्रेणियां जो ये दिख रही हैं सारी, इनके पीछे चौखम्बा पर्वत है। और ये घूमते घूमते ये आप आ जाओगे इसके ठीक पीछे जो ये पीक पॉइंट दिख रहा है, जो ये बादलों से घिरा हुआ है, इसके पीछे हमारा त्रिशूल पर्वत है। और ये इधर घूमते घूमते हमारा ओम पर्वत है, ओम पर्वत।
और यहाँ पे बहुत तेज़ हवाएं चल रही हैं जिसकी वजह से वीडियो में बहुत ज़्यादा नॉइज़ आ रही थी। तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ से आपको ओम पर्वत, त्रिशूल पर्वत, कामत, मन पर्वत, दूनागिरी और फेमस नंदा देवी पर्वत की चोटियाँ यहाँ से देखने को मिलेंगी। इसके अलावा स्लीपिंग लेडी और एलिफेंटा ये भी आपको यहाँ से देखने को मिलेगा। और साथ में मिलेगा थ्री सिक्सटी व्यू पूरा गोरसों bugyal का। और यहाँ से कुछ ही दूरी पे है कुंवारी पास। अगर टाइम होता तो हम ज़रूर वहाँ भी जाते, लेकिन अभी समय की कमी है। और नेक्स्ट टाइम का जो ट्रैक होगा उसमें हम कंप्लीट कर देंगे कुंवारी पास को भी। और ये देखिए जो पर्यटक हैं पूरे हिंदुस्तान से यहाँ पहुँचते हैं और पूरा पैसा वसूल करके जाते हैं। ये तो मैं कह सकता हूँ जो लोग यहाँ तक पहुँच चुके हैं। और यहाँ पे ये भाई साहब हमें मिलते हैं और पूछ रहे हैं कि आपका कोई यूट्यूब चैनल है क्या, तो हमने बता दिया अपने चैनल का नाम यूके माउंटेन सोल, और साथ में सब्सक्राइब करने के लिए भी बता दिया। भाई साहब करेंगे या नहीं करेंगे ये इन भाई साहब के ऊपर हमने छोड़ दिया है। और अब चलते हैं तेज़ी से नीचे, क्योंकि दो साथी हमारे अभी भी गुमशुदा हैं। उनकी खोजबीन करने के बाद फिर निकलते हैं नीचे। और काफ़ी देर वेट करने के बाद वो लोग हमें मिल चुके हैं। रास्ता भटक गए थे लोग और दूसरी साइड में चले गए थे, और इनकी हालत भी ख़राब हो गई, थोड़ा थकान भी लगी है। हालांकि ये लोग नाराज़ हो रहे थे कि हमें ब्लैक कॉफ़ी पीने का मौका नहीं मिला, तो हमें क्षमा याचना के लिए प्रार्थना पत्र इनको देना पड़ा। और ठीक हमारे नीचे ट्रैक है स्कीइंग का, जो स्कीइंग होती है ठीक हमारे नीचे ही से होते हुए जाता है इसका ट्रैक। और यार चारों तरफ पहाड़ी पहाड़ हैं, जहाँ नज़र दौड़ाओ वहाँ पहाड़। इतना अल्टीमेट व्यू था, हमने बहुत एंजॉय किया। और अब हम कुछ ही देर बाद पहुंचने वाले हैं अपने होटल की तरफ। ये देखिए मेरे राइट साइड में ये है स्कीइंग का ट्रैक। और मैंने ये भी सुना है कि यहाँ पे अगर बर्फ़ नहीं गिरती है तो ये लोग मशीनों से भी बर्फ़ बना देते हैं। और auli में ठंड बहुत कड़ाके की पड़ती है, तो गाइज़ अपने साथ जैकेट और गर्म कपड़े अपने साथ ज़रूर लेके आएँ। और पानी के बॉटल तो हमेशा कैरी करें, गर्म पानी हो तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपके पास अच्छे शूज़ हैं ग्रिप वाले तो आप वो लेके आएँ, अगर नहीं है तो यहाँ पे स्नो बूट मिलते हैं रेंट पे पचास सौ रुपये में, वो पहन के ही आप जाएँ। और ये है G M V N resort जहाँ हम लोग ठहरे हुए थे। josimath और auli घूमने का जो उपयुक्त टाइम है वो है दिसंबर, जनवरी और फरवरी। इन महीनों में आप यहाँ आएँ और बर्फ़बारी का लुत्फ़ लें। और दोस्तों अगर आप auli में रात्रि विश्राम करना चाहते हैं तो मैं यही कहूँगा कि आप पहले प्री बुकिंग करवा दें या कंफर्म बुकिंग हो तभी आप auli में स्टे करें। अदरवाइज josimath बेस्ट ऑप्शन है, वहाँ पे आपको पाँच सौ से तीन हज़ार रुपये तक के रूम मिल जाएंगे।
और मैं ये सब इसलिए आप सबको बता रहा हूँ क्योंकि अगर आपको रूम auli में मिल भी जाता है तो आपको एक्स्ट्रा दो गुने से तीन गुने आपको पे करने पड़ेंगे। तो इसलिए बेस्ट ऑप्शन है आप josimath में रूम देखिए, वहाँ पे बहुत सारे होटल्स आपको मिल जाएंगे। अभी हमारा हो गया auli से पैकअप और हम जा रहे हैं दूसरे ट्रैक पे। और अब टाइम हो गया है वीडियो को गुड बाय करने का। और मैं यही आशा करता हूँ कि मैं इस वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी आप तक पहुँचा पाया हूँ। और जल्द मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय एंड जय हिंद।